आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Octavio Paz की एक short poem Brotherhood. Octavio Paz एक मैक्सिकन पोएट थे जिन्होंने नोबेल प्राइज़ भी जीता था। उनकी ये पोएम एट लाइंस की है और ये एक पोएम होमेज है क्लॉडियस पेटोलमी को। होमेज यानी कि ट्रिब्यूट, श्रद्धांजलि। क्लॉडियस पेटोलमी कौन थे? क्लॉडियस पेटोलमी उस वक्त की एक फ़ेमस इजिप्शियन राइटर, साथ ही साथ एक मैथमेटिशियन और एस्ट्रोनॉमर भी थे, जिन्होंने हर चीज़ की अहमियत के ऊपर एक थ्योरी बनाई थी, जिसमें सभी छोटी या बड़ी चीज़ें, जितनी भी चीज़ें इस दुनिया में सबको अहमियत दी गई थी, उसके ऊपर एक थ्योरी बनाई थी। उसी थ्योरी से प्रभावित होकर ऑक्टेवियन पैज ने क्लॉडियस पेटोलमी को डेडिकेट करते हुए ये पोएम लिखी थी। तो अब हम पोएम स्टार्ट करते हैं। I am a man, little do I last. Poet जो हैं वो खुद को बता रहे हैं कि मैं एक इंसान हूँ और मेरी ज़िंदगी छोटी है, बहुत छोटी है। इंसान ने जन्म लिया है तो उसे मरना ही है, इसलिए इंसान की ज़िंदगी छोटी है। And the night is enormous. यहाँ पर नाइट का मतलब है लाइफ आफ्टर डेथ, मौत के बाद की ज़िंदगी। मौत के बाद की ज़िंदगी पोएट के हिसाब से एनॉर्मस है, बहुत बड़ी है, जिसका कोई एंड नहीं हो सकता। But I look up the stars write. लेकिन मैं जब ऊपर देखता हूँ, ऊपर यानी कि जब मैं आसमान में देखता हूँ, मैं क्या देखता हूँ? मैं देखता हूँ कि जो तारे जगमगाते हैं आकाश में, गैलेक्सी में, वो लिख रहे हैं। यहाँ पे इस फोर्थ लाइन में पोएट ये बताना चाह रहे हैं कि इस दुनिया में गॉड ने जो भी चीज़ें बनाई हैं, जो भी हो रहा है इस दुनिया में, वो सभी चीज़ें ये तारे देखते हैं और उन्हें ही वो लिखते हैं। इसलिए इस दुनिया में जो भी हो रहा है, इस सबका गवाह वो तारे हैं और उन तारों को सब कुछ पता है। अननोइंग यानी कि मुझे पता नहीं है, यानी कि इस दुनिया में ऐसा बहुत कुछ है जो पोएट को पता नहीं है। आई अंडरस्टैंड, पर मैं ये समझता हूँ। फिर नेक्स्ट लाइन में पोएट बोलते हैं आई टू एम रिटन, मुझे भी लिखा जा रहा है। ये कौन बोल रहा है? ये पोएट बोल रहे हैं कि मुझे भी लिखा जा रहा है, यानी कि मैं तो गुजर जाऊंगा, पोएट तो गुजर जाएंगे क्योंकि इंसान की ज़िंदगी छोटी होती है, लेकिन ये जो स्टार्स है जो कि गवाह है जो भी हो रहा है उसका, और मैं जो अभी लिख रहा हूँ ये पोएम, इसके वजह से मैं अमर रहूँगा और ये जो स्टार्स है मुझे भी लिख रहे हैं।
कोई भी इन फ्यूचर इस पोएम के वजह से मुझे पढ़ेगा, यानी कि पोएट को पढ़ेगा, वे मुझे याद रखेगा। पोएट कहना चाहते हैं कि जो भी उनको इस पोएम को पढ़ेगा वो पोएट को याद करेगा, उन्हें याद रखेगा और इस वजह से पोएट कभी भी मरने के बाद भी अमर रहेंगे, क्योंकि उन्हें लिखा गया है, उन स्टार्स ने उन्हें लिखा है। And at this very moment someone spells me out. यही नहीं, मैं यह भी जानता हूँ कि इस वक्त, at this very moment means इस वक्त जो कोई भी मुझे पढ़ रहा है, मुझे इस पोएम के माध्यम से, यानी कि पोएट की ये जो पोएम है, जो कोई भी अभी पढ़ रहा है या कभी पढ़ेगा, वे सभी भी लिखे गए हैं। तारों ने उन सबको भी लिखा है। इस पूरे पोएम के ज़रिए पोएट यही कहना चाहते हैं कि जैसे स्टार्स हर चीज़ का गवाह है, वैसे ही मैं भी, यानी कि पोएट भी गवाह बन के रह जाएंगे इस पोएम के माध्यम से। मैं इंसान हूँ, मेरी ज़िंदगी छोटी सी है, मैं गुजर जाऊँगा, लेकिन मैं अमर रहूँगा क्योंकि हर चीज़ की इस दुनिया में एक अहमियत होती है और वो अहमियत मैंने इस पोएम से अपने लिए बना ली है। पोएट ने इस पोएम से अपने लिए वो अहमियत बना ली है और पोएम के ज़रिए पोएट सभी को, इस दुनिया में सभी इंसान को ये सीख देना चाहते हैं कि इंसान की ज़िंदगी बहुत छोटी सी होती है, तो मरने से पहले कुछ ऐसा काम करके जाओ ताकि इस दुनिया में आपकी अहमियत बनी रहे आपके मरने के बाद भी। तो इसी के साथ ये पोएम ख़त्म होता है। I hope आप लोगों को ये पोएम समझ में आ गई हो। इस वीडियो को अपना वक्त देने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।